हेलो फ्रेंड, मैं दीपक उपाध्याय स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है टेक्निकल एनालिसिस ऑफ स्टॉक्स। तो फ्रेंड आज हम यहां पे डिस्कस कर रहे हैं GNFC Gujarat Narmada valley corporation share का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं आज के दिन स्टॉक में लगभग लगभग चार परसेंट की गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड ये गिरावट क्या कंटिन्यू रहेगी, इस पर हम करने वाले हैं चर्चा। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा आपके सामने यहाँ पर जो चार्ट प्रेजेंट किया गया है यह डे कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट करते हुए आपको शो कर रही है। ऊपर अगर आप देखें तो मैंने एक लाइन ड्रॉ की है, इस लाइन को हम बोलेंगे रेजिस्टेंस लाइन, और नीचे जो लाइन है वो है सपोर्ट लाइन। और इस रेंज में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस स्टॉक ने किया है। ये देखिएगा स्टॉक आपको नीचे की तरफ जाता हुआ दिखाई देता है। जब भी स्टॉक में तेजी आई तो स्टॉक ऊपर की तरफ जो लाइन आपको दिखाई दे रही है यहाँ पर करता है रेजिस्टेंस, फिर हो जाती है गिरावट। इस गिरावट के बाद एक बार फिर से स्टॉक में आ जाती है तेजी। ये देखिएगा यहाँ पर तेजी आते ही स्टॉक जो है ऊपर गया, ऊपर की तरफ से स्टॉक में फिर आपको गिरावट देखने को मिली, फिर से स्टॉक के अंदर आपको तेजी दिखाई दी। इसी तरह से स्टॉक इसी रेंज को फॉलो करते हुए नीचे की तरफ डाउन ट्रेंड हमें दिखा रहा था। ये देखिएगा यहाँ पर प्रॉपरली नीचे आता था, हमको बाइंग करना थी, जैसे नीचे की लाइन पे टच किया बाइंग कीजिए, जैसे ही ऊपर की लाइन पे जाता है हमें यहाँ पर क्या करना होता था, प्रॉफिट बुकिंग। लेकिन यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ था। अब आप देखिए ब्रेकआउट हुआ, बहुत अच्छी तरीके से ब्रेकआउट हुआ और इस ब्रेकआउट ने ऊपर की तरफ लगभग लगभग छः सौ पिचहत्तर रुपये तक के लेवल को टच करने की कोशिश की, लेकिन यहाँ तक जाते ही स्टॉक गिर जाता है और ये गिरावट स्टॉक को नीचे लेकर के आती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की जो रेड लाइन है यहाँ पर आपको स्टॉक दिखाई दे रहा है। अब मैंने यहाँ पर एक पैरेलल चैनल बनाया, इसे आप ध्यान से देखेंगे, ये देखिएगा स्टॉक नीचे जाता है और इसी चैनल का जो बॉटम है यहाँ सपोर्ट करता है, फिर से ऊपर जाता है, फिर से नीचे आ जाता है। ये देखिए फिर से स्टॉक आपको ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई देता है और फिर से स्टॉक आपको नीचे आता हुआ दिखाई देता है। अभी हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं, 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन, साथ ही साथ जो ग्रीन लाइन है जो कि 50 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन है, इन दोनों लाइन के अराउंड स्टॉक कंसोलिडेशन कर रहा है, मतलब इसके आसपास स्टॉक साइडवेज मोमेंटम हमें दिखा रहा है। आज की अगर बात की जाए तो कल के दिन स्टॉक ने ऊपर के टॉप को टच किया। यदि इस टॉप को ब्रेकआउट मिलेगा, आप ध्यान से ऑब्जर्व कीजिएगा, ये देखिए कई सारे आपको यहाँ पर रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं। यदि यहाँ पर ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक एक बार फिर से आपको ऊपर की तरफ छः सौ पिचहत्तर तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन क्या ऐसा हुआ? नहीं, यहाँ पर ब्रेकआउट नहीं हुआ और यहाँ पर आकर के स्टॉक फिर नीचे जा चुका है और एक बड़ी गिरावट की तरफ हमें स्टॉक बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो फ्रेंड यदि यहाँ पर गिरावट कंटिन्यू रहती है तो आपको फिर से सपोर्ट दिख सकता है इसके निचले सपोर्ट पर।
ये देखिएगा, या तो यहाँ सपोर्ट दिखेगा और ये सपोर्ट भी टूटा तो इस लाइन पर डेफिनेटली आपको सपोर्ट दिख सकता है, जो कि हमारी पहले रेजिस्टेंस लाइन थी, अब यहाँ पर आपको सपोर्ट दिखाई दे सकता है। लेकिन यहाँ तक गिरने में मुझे नहीं लगता कि इतनी बड़ी गिरावट होगी। लेकिन यदि ऊपर की तरफ यहाँ पर अगर देखा जाए, ऊपर की अगर हम बात करें छः सौ पंद्रह रुपये के आसपास यदि स्टॉक ब्रेकआउट ले लेता है, क्या कर लेता है, ब्रेकआउट ले लेता है, तब आप यहाँ पर बाइंग करके ऊपर की तरफ छह सौ पचहत्तर रुपये तक के टारगेट के लिए एंट्री कर सकते हैं। नीचे की तरफ छह सौ रुपये आपका स्टॉप लॉस यहाँ पर रहेगा। तो फ्रेंड ये था हमारा technical view GNFC share को लेकर के। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.